Welcome to my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं इसमें mass of steam discharge through nozzle. इसमें हम सीखेंगे कि स्टीम नोजल के द्वारा जो Steam discharge होता है उसका मास हम कैसे निकालते हैं। तो ये Formula हमको याद रखना पड़ेगा। इसमें m इक्वल टू, ये Formula करना पड़ेगा, m equal to A under root, ये आ जाएगा Formula इसमें m इक्वल टू हो जाएगा formula A under root two N upon N minus one into P one upon V one bracket के अंदर P two upon P one base two two upon N minus P two upon P one base two N plus one upon N. ये Formula लग, लगेगा mass of steam discharge through nozzle के लिए, जहाँ पर एन इक्वल टू लेना पड़ेगा वैल्यू 1.4, एन की वैल्यू लेना पड़ेगा 1.4, बाकी P one V one P two सबकी वैल्यू आपको दी जाएगी और एरिया भी दिया जाएगा। तो इन सबको रखेंगे अगर हम तो हमारे पास मास निकल आएगा, मास ऑफ Steam, Steam का मास निकल आएगा जो कि नोजल के द्वारा डिस्चार्ज होता है। तो ये Formula होता है mass of steam discharge through nozzle का।